तो यार ये वीडियो स्टार्ट करते हैं अपन। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये बता देता हूँ कि सबसे पहले आप जाके पीडीएफ नोट्स डले हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उससे जाके अपना रिवीजन कर ले। पहले पहले इस चैप्टर को पूरा रिवाइज़ कर ले, उसके बाद अपन ये सब करते हैं, ठीक है। तो अच्छे नोट्स हैं, एकदम रिवाइज़ कर लो। डेरिवेशंस मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं सिर्फ कंसेप्चुअल और न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, ठीक है। और उसी से बहुत कुछ फंस जाता है कॉन्सेप्चुअल और न्यूमेरिकल क्वेश्चन से ही, ठीक है। तो चालू करते हैं अपन अपना वीडियो। पहला पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कब कब आ चुका है? दिल्ली दो हज़ार चौदह, इंडिया दो हज़ार सोलह, फॉरेन दो हज़ार नौ, मतलब तीन बार आ चुका है बोर्ड के पेपर में, तो इसको तो अपने को इंक्लूड करना ही था, ठीक है। क्या बोलता है क्वेश्चन, ठीक है। An electric dipole of length four centimetre when placed with its axis making an angle sixty degree with uniform electric field experiences a torque of four root three newton meter. Calculate the potential energy of dipole if it is है charge plus minus eight nanocoulomb. देखो पोटेंशियल एनर्जी निकालने बोला है, ठीक है। ये देखो पोटेंशियल एनर्जी निकालने बोला है, तो पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है पी ई कॉस थीटा, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है P E cos theta. Theta यहाँ पे दिया है सिक्सटी डिग्री। कैसे? ये इलेक्ट्रिक फील्ड और ऐसा करके कोई डाइपोल रखा है बोल रहे हैं, ठीक है, सिक्सटी डिग्री बनाता हुआ, तो यहाँ से सिक्सटी डिग्री थीटा का वैल्यू है, ठीक है। और क्या दिया? Length four centimetre. Length of dipole आपने पढ़ा होगा टू टाइम्स ऑफ ए होता है, is equals to four centimetre. इसको मीटर में मान लेते हैं अपन, ten to the power minus two metre, ठीक है। ये लेंथ ऑफ डाइपोल दिया हुआ है, ठीक है। अब पी का वैल्यू क्या होता है? Dipole moment two A Q, two A का वैल्यू दिया हुआ है ये, क्यू क्यू भी दिया हुआ है, क्यू किधर है? क्यू ये नैनोकूलम में, क्यू is equals to है eight plus minus eight into ten to the power minus nine coulomb. Nano मतलब ten to the power minus nine, ठीक है। ये क्यू का वैल्यू दिया हुआ है। <clears throat> अब पी निकालते हैं यहाँ से, तो टू ए कितना दिया है? Four into ten to the power minus two, four into ten to the power minus two. उसके बाद ये हो गया टू ए। अब क्यू की वैल्यू डाल देते हैं, ठीक है, eight into ten to the power minus nine. अब देखते हैं कैलकुलेट करके, फोर एट ज़ा हो गया ten, thirty two thirty two thirty two into ten to the power minus eleven, ठीक है, P निकल गया, हाँ अब E निकालना है। ठीक है, E का वैल्यू कैसे निकलेगा, अपने को टॉर्क दिया हुआ है वहाँ पे, टॉर्क, अब ये देखो ये P निकल गया यहाँ पे, अपने को टॉर्क दिया हुआ है, टॉर्क की वैल्यू कितनी दी है, four root three. Tau is equals to होता है P E sine theta. ठीक है, तो E is equals to हो जाएगा T by P sine sixty. ठीक है, इतना हो जाएगा। ठीक है, अब इसका वैल्यू डाल देते हैं, four root three, four root three torque का वैल्यू, P का वैल्यू ये thirty two into ten to the power minus eleven into sine sixty, sine thirty one by two, sine sixty root three by two. ठीक है, तो ये टू से ये सिक्सटीन टाइम्स में, ठीक है, ये फोर और ये फोर टाइम्स में, तो ये बचेगा रूट थ्री और ऊपर नीचे ये रूट थ्री ये रूट थ्री गया, तो ये बच जाएगा one upon four into ten to the power minus eleven. Ten to the power minus eleven को ऊपर लेके चले जाते हैं तो ten to the power plus eleven हो जाएगा, और टेन को फोर से डिवाइड कर देते हैं तो ये हो जाएगा four two point five into ten to the power ten. यहाँ पे क्या किया समझ आया, यहाँ पे ten to the power eleven था, उससे एक टेन निकाले और फोर को उससे डिवाइड कर दिए तो इतना आया। ये किसका वैल्यू आया, ई का वैल्यू आ गया। अब निकालते हैं पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, U is equals to minus P E cos theta, यहाँ पे निकालते हैं U is equals to minus P का वैल्यू क्या है, P का वैल्यू है ये thirty two into ten to the power minus eleven, P into E, E क्या है, E ये है two point five into ten to the power ten. अब कॉस थीटा, कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, cos thirty root three by two, cos sixty one by two. ठीक है, तो ये है वन बाय टू। ठीक है, टू से टू गया, ये हो गया sixteen, sixteen into two point five, sixteen two thirty four, नहीं thirty two, thirty two plus eight forty, और ये ये गया तो यू आ जाएगा फोर। कैसे फोर आएगा, ten to the power minus one बचेगा यहाँ से और ये कट जाएगा, ten to the power minus one बचेगा तो वन बाई टेन हो गया वो, और ये फोर्टी बाई टेन मतलब फोर आ जाएगा। ये है यू का वैल्यू। ठीक है यार, तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा तो पहले अपने को बेसिक फार्मूला लिखना है, फिर ये टर्म निकालना है, ये टर्म निकालना, थीटा दिया हुआ है, सबको एक साथ डाल के निकाल देना वैल्यू। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, ये दो बार आ चुका है, ठीक, फॉरेन दो हज़ार ग्यारह में और इंडिया दो हज़ार दस में, ठीक है। क्या बोलता है ये, calculate the amount of work done in turning a electric dipole of dipole moment three into ten to the power minus eight. मतलब डाइपोल मोमेंट दिया है, मतलब P की वैल्यू दी हुई है three into ten to the power minus eight, ठीक है, P दिया है। From its position of unstable equilibrium to position of stable equilibrium. अब देखो भाई, इससे ये क्वेश्चन बनता ही है, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम या स्टेबल इक्विलिब्रियम। मतलब हर साल एक क्वेश्चन आता है, या तो वन मार्कर आएगा या फिर कोई कंसेप्चुअल आएगा या फिर कोई न्यूमेरिकल आएगा जिसमें अनस्टेबल या स्टेबल इक्विलिब्रियम दिया ही होगा, ठीक है। तो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम क्या होता है? अनस्टेबल इक्विलिब्रियम ये होता है P और E, मान मान लो ऐसा कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, और यहाँ पे ये कोई डाइपोल रखा है जिसका डाइपोल मोमेंट P इधर है और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है। अब P और E के बीच में P और E के बीच में जब एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल होता है तब वो रहता है अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में। मतलब यहाँ पे एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल रहता है डाइपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में, ठीक है। अब अनस्टेबल इक्विलिब्रियम मतलब स्टेबल इक्विलिब्रियम क्या होता है? स्टेबल इक्विलिब्रियम मतलब जीरो डिग्री का एंगल होता है जब। स्टेबल इक्विलिब्रियम मतलब जीरो डिग्री का एंगल होता है जब डाइपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में। अब आगे देखते हैं, ठीक है। Calculate the amount of work done in turning a electric dipole moment of इतना, इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू दिया हुआ है इतना। वर्क डन का फॉर्मूला होता है, अगर किसी डाइपोल को अपन किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में घुमा रहे हैं तो उसमें वर्क डन का एक फार्मूला होता है। अभी अभी रिवीजन मार के आए होगे नोट से तो पता होगा, W is equals to P E cos theta one minus cos theta two. Theta one क्या है? इनिशियल पोजीशन। इस केस में इनिशियल पोजीशन क्या है? अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, और minus final position. Final position क्या है इसमें? स्टेबल इक्विलिब्रियम, ठीक है। आगे करते हैं, P का वैल्यू डाल देंगे तो हो जाएगा three into ten to the power minus eight. E की वैल्यू डाल देंगे ten to the power three. अब cos theta one, cos theta one मतलब cos one eighty degree, cos one eighty degree यहाँ पे लिख देता हूँ कितना होता है, माइनस वन होता है। Cos one eighty degree is equal to minus one, ठीक है। ये माइनस वन Minus cos zero, cos zero one होता है, तो माइनस वन, तो ये टू माइनस टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा six into ten to the power minus five. बोलो ऐसे निकलेगा इसका वर्क डन, ठीक है। मतलब इसमें कंसेप्ट की बात क्या थी, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम और स्टेबल इक्विलिब्रियम होता क्या है, बस यही वाली कंसेप्ट की बात थी, ठीक है। अगला देखते हैं, तो अब ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। ये दो बार आ चुका है वन मार्कर में और एक बार आया है ऑल इंडिया दो हज़ार ग्यारह में तीन मार्कर में। देखो ये बोलता क्या क्वेश्चन, ठीक है। पहले मतलब दो चार्ज है ए और बी, जिसका है minus four Q minus four Q charge और बी का है टेन क्यू चार्ज, और ये जो सी है वो है चार्जलेस। सी को पहले ए के साथ कांटेक्ट किए, फिर ए के साथ कांटेक्ट करने के बाद उसको बी के साथ कांटेक्ट किए, तो अब जो सी में जो नेट चार्ज है वो क्या होगा बी को बी के साथ कांटेक्ट करने के बाद। तो ये जो क्वेश्चन है इतनी बार आया है, ये क्या ये सेम क्वेश्चन आया है? नहीं, ये सेम कंसेप्ट का क्वेश्चन आया है, लेकिन सेम वैल्यू का क्वेश्चन नहीं है ये। मतलब हर बार वैल्यू चेंज कर करके देगा, लेकिन कॉन्सेप्ट वही रहेगा, ठीक। अब देखते हैं, सी को पहले ए से टच कराए, सी चार्जलेस है मतलब जीरो चार्ज है, ठीक है, और ए के पास है minus four Q charge upon two. क्या होता है अगर इसके पास दो रहता है, इसके पास दो रहता है तो दो प्लस दो चार बाय टू कर देना है, ठीक है। मतलब अगर दो चार्ज से कांटेक्ट करेंगे, इसके पास x है और इसके पास y coulomb charge है, ठीक है। अगर दोनों कांटेक्ट किए एक दूसरे के साथ और फिर अलग हो गए तो दोनों के पास x plus y by two charge बचेगा। तो वैसे ही zero plus minus four by two मतलब minus two Q, minus two Q charge पहले वो ए के साथ कांटेक्ट करेगा, फिर ए के साथ कांटेक्ट करने के बाद उसको हटा लिए, अब वो बी के साथ कांटेक्ट करेगा, तो minus two Q plus ten Q by two मतलब फोर क्यू। तो नेट चार्ज इसमें इन दोनों के साथ कांटेक्ट करने के बाद फोर क्यू बचेगा। ऐसे करना है इसको, ठीक है। अगला देखते हैं यार ये वाला क्वेश्चन, ये बहुत सही क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा हिला देता है और ठीक है कैसे। और यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड E, E दिया हुआ है, find the flux of this field through a, देखो यहाँ ई के साथ आई कैप भी दिया है, मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो एक्स डायरेक्शन में, ठीक है, आई कैप दिया हुआ है। Find the flux of this field through a square of ten centimetre, एक स्क्वायर दिया टेन सेंटीमीटर का, on side whose plane is parallel to Y Z plane, उसका जो प्लेन है वो वाई जेड प्लेन के पैरेलल है, ठीक है, वो स्क्वायर का। What would be the flux through the same square if plane makes an angle of thirty degree. अगर उस प्लेन का जो आ, अगर वो प्लेन है वो थर्टी डिग्री ऐसा बना रहा है, मान लो कि वाई जेड है, ये एक्स है ना, ये वाई और ये जेड, ये वाई जेड है ऐसा करके थ्री डी, ये वाई जेड है और इधर की तरफ एक्स है। अगर मान लो वो प्लेन ऐसे करके थर्टी डिग्री बना रहा है एक्स एक्सिस से, ठीक है, तो उसके अंदर से फ्लक्स कितना होगा। फ्लक्स होता क्या है पहले वो देख लेते हैं। फ्लक्स क्या होता है कि मान लो ये कोई एरिया दिया हुआ है ऐसा, तो इसके अंदर से कितना इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलेगा उसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ठीक है, इसको फाई से डिनोट करते हैं, ठीक है। मतलब अगर ये प्लेन ऐसा थर्टी डिग्री गया और इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है ऐसे और ये थर्टी डिग्री पे है ऐसे एक्स एक्सिस से, तो इसके अंदर से कितना इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलेगा ये पूछा है क्वेश्चन में, ठीक है। अब क्वेश्चन को करते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दी हुई है, find the flux on phi. Phi का वैल्यू क्या होता है, formula E A cos theta. Main दिक्कत ये थीटा का है, ये थीटा कैसे निकलेगा, पहले एरिया निकाल लेते हैं। एरिया कितना है, स्क्वायर का एरिया होता है ए स्क्वायर, ठीक है, तो साइड दिया टेन सेंटीमीटर, मतलब zero point one metre into zero point one metre is equals to हो जाएगा zero point zero one metre square, ये एरिया हो गया। अब थीटा निकालना है, ठीक है। थीटा क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड और उसके एरिया वेक्टर के बीच का एंगल होता है। एरिया वेक्टर क्या होता है, मान लो कि ऐसा करके कोई दिया हुआ है प्लेन, ठीक है, ये एक प्लेन है, तो इसका एरिया वेक्टर किधर की तरफ होगा, इसके परपेंडिकुलर ऐसा, ये इसका एरिया वेक्टर होगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है बोले तो एक्स की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है एक्स की तरफ और प्लेन कुछ ऐसा है, कुछ ऐसा प्लेन है, ठीक है, ये तीस डिग्री है, तो इसके एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का एंगल पता करना है, वो थीटा है। तो इसका एरिया वेक्टर इसके प्लेन के परपेंडिकुलर जाएगा, इस ये इलेक्ट्रिक फील्ड ये थर्टी डिग्री, ये परपेंडिकुलर ऐसा, ये ये परपेंडिकुलर ऐसा, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड अपना जा रहा है, इन दोनों के बीच का एंगल पता करना है कितना होगा, देखते हैं। ये तीस हो गया, ये नब्बे हो गया, तो ninety plus thirty one twenty, one twenty one eighty minus one twenty sixty degree, तो ये सिक्सटी डिग्री, ये सिक्सटी, तो ये सिक्सटी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल जो है वो सिक्सटी डिग्री है, ठीक है भाई, सही है सही है सही है। और phi is equals to E, E किधर है, ई कितने का है, five into ten to the power three into area zero point zero one into cos sixty, cos sixty होता है वन बाय टू, मतलब टू पॉइंट फाइव, मतलब इधर नीचे सौ हो जाएगा। अब देखते हैं क्या करना है, two point five ये सौ से ये टेन हो जाएगा, तो ये बचेगा सिर्फ ट्वेंटी फाइव, फ्लक्स का वैल्यू आएगा ट्वेंटी फाइव। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये बहुत सही क्वेश्चन था, तीन बार आया था दो हज़ार चौदह में, फॉरेन में, इंडिया में और दिल्ली के पेपर में, ठीक है। अगला देखते हैं, अब देखते हैं ये वाला क्वेश्चन, बहुत सही क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। ये दो बार आ चुका है, एक बार दो हज़ार बारह में, एक बार दो हज़ार सोलह में। तो बोलता क्या है ये, टाइम हो जाएगा करके पूरा क्वेश्चन नहीं लिखा हूँ, लेकिन बोलता क्या है ये, एक स्फीयर है एस वन जिसके अंदर है चार्ज एनक्लोज टू क्यू और दूसरा स्फीयर है एस टू जो वो पूरे एस वन स्फीयर को अपने अंदर एनक्लोज कर लिया है, ठीक है, उसमें चार्ज है four Q. Find the ratio of electric flux in both sphere. Electric flux का रेशियो बताना है दोनों स्फीयर में। तो अभी अभी अपन आप नीचे जो पीडीएफ में लिंक है उसमें जाके अभी रिवीजन करके आए होगे, तो एक गॉस फार्मूला पढ़े होगे, गॉस लॉ, उसमें phi is equals to Q by epsilon naught करके एक फार्मूला रहता है। तो अपने से बेसिकली पूछ रहा है phi one by phi two. देखो फाई वन क्या, स्फीयर वन के अंदर का, ठीक है, तो स्फीयर वन के अंदर चार्ज कितना है टू क्यू, तो two Q by epsilon naught. अब फाई टू देखते हैं, फाई टू के अंदर है चार्ज फोर क्यू और टू क्यू, ठीक है। सिर्फ four Q by epsilon naught मत लिख के आना, ठीक है, क्योंकि sphere S two sphere S one को भी अपने अंदर ले लिया है, तो उसके अंदर पूरा नेट चार्ज हो गया four Q plus two Q, तो ये four Q plus two Q by epsilon naught, epsilon naught से एप्सिलॉन not गया, तो ये हो जाएगा two Q by six Q, तो क्यू से क्यू और वन बाय थ्री बचेगा, वन बाय थ्री इसका रेशियो। अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन सही वाला है एकदम। How will the flux change in S one, S one में कैसे फ्लक्स चेंज होगा if dielectric of medium medium epsilon R is introduced between S one and S two. इस एरिया में, ये दोनों के बीच वाले एरिया में, एस वन और एस टू के बीच वाले एरिया में अगर कोई डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट डाल देते हैं जिस जिसका कांस्टेंट है एप्सिलॉन आर, जिस मीडियम का कांस्टेंट है, ठीक है, तो एस वन में क्या चेंज आएगा? देखो भाई, एस वन के अंदर कोई मीडियम नहीं है तो फिर एस वन में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर एस वन के अंदर मीडियम होता, मतलब इसका आंसर है नो चेंज, ठीक है, इसका आंसर है नो चेंज।
लेकिन अगर एस वन के अंदर कोई मीडियम रहता तो क्या होता, phi is equals to Q by epsilon naught into epsilon R हो जाता, ठीक है। एप्सिलॉन आर का अगर मीडियम डलेगा तो एप्सिलॉन आर नीचे आ जाएगा, ठीक है। ये कंसेप्ट है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक, देखते हैं ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। ये तीन बार आ चुका है, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार बारह और दो हज़ार बीस के में, ठीक है। अभी लेटेस्ट वाले ही है, ठीक है। सेम टू सेम नहीं आएगा क्वेश्चन, लेकिन इसी कंसेप्ट के साथ, एक ही कंसेप्ट के साथ आएगा, ठीक है। देखते हैं क्या बोलता है कि एक सिलेंडर रख दिया है जिसका एरिया है इतना ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और जिसका लेंथ है वन मीटर, और यहाँ से वो इस एक्सिस से, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस, नहीं मतलब ये एक्स एक्सिस और ये जेड एक्सिस, इस वाई एक्सिस से एक मीटर की दूरी पे रखा है इस सिलेंडर को, ठीक है। और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ये देखो यहाँ पे एक्स दिया हुआ है ना, आई कैप, वो इधर एक्स वाले फील्ड में जा रहा है ऐसे करके। तो पूछा है net flux through cylinder, cylinder के थ्रू नेट फ्लक्स कितना होगा ये पूछा है। तो देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रहा है तो electric field at A निकालना पड़ेगा पहले। तो electric field at A, electric field at A कैसे निकालेंगे, यहाँ दिया पचास, अरे ये दिया है पचास, ठीक है। अब x दिया है, x मतलब यहाँ पे एक मीटर दिया हुआ है x, तो इंटू वन कर देंगे आई कैप, ठीक है। अब electric field at B, electric field at B कितना दिया, एक प्लस एक दो, और x x में दो, ठीक है, तो fifty into two i cap, मतलब यहाँ आ जाएगा फिफ्टी आई कैप और यहाँ आ जाएगा हंड्रेड आई कैप, ठीक है। अब फ्लक्स निकालते हैं, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है, फ्लक्स एट ए निकालते हैं, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है phi is equals to E dot D A, D A क्या है, एरिया है, ठीक है। तो E dot A is equals to E कितना दिया, ई ए कितना है फिफ्टी, ये फिफ्टी इंटू एरिया, एरिया कितना है पच्चीस, ये ये फ्लक्स एट ए है, ये फ्लक्स एट बी है, E dot D A, E B dot D A is equals to होता है हंड्रेड इंटू ट्वेंटी फाइव। अब बोला charge enclosed by cylinder, charge enclosed by cylinder, कितना चार्ज है इस पूरे सिलेंडर के अंदर, ठीक है। तो फाई is equals to होता है Q By epsilon naught, ठीक है। तो Q at A is equals to fifty into twenty five into eight point eight five into ten to the power, ये एप्सिलॉन not की वैल्यू है। तो ये यहाँ से क्यू ए निकल आ जाएगा, फिर ऐसी करके क्यू भी निकल जाएगा, ठीक है, जितना भी आएगा। तो दोनों को प्लस कर देना, Q is equals to Q A plus Q B। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए ऐसे ही कर देना, आ जाएगा आंसर। ज़्यादा टाइम ना लेने के लिए मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, इसको खुद कर लेना यहाँ तक, ठीक है। अब देखते हैं अगला।